नमस्कार दोस्तों, अब कई बार आपने देखा होगा कि कई लोगों को जब fever आता है तो fever के साथ में बहुत ज़्यादा कपकपी उनको लगती है, बहुत ज़्यादा जाड़ा लगता है, उन्हें रजाई तक ओढ़ानी पड़ जाती है। तो उस कंडीशन में दोस्तों क्या होता है कि व्यक्ति के हाथ पैरों में भी बहुत ज़्यादा जो है अकड़न रहती है, बहुत ज़्यादा दर्द रहता है। अभी रिसेंटली मेरी मम्मी की जो है तबीयत ख़राब हो गई थी, उस कंडीशन में दोस्तों उनके बॉडी में बहुत ज़्यादा मतलब ठंडक लगती थी, उनको ओढ़ाना पड़ता था उनको, और हाथ पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता था। जब भी ये कंडीशन होती है तो मैं दोस्तों एक सिरप बाय करके लाता हूँ मेडिकल से, जो कि है दोस्तों ये आप लोग देख सकते हैं juri tap syrup. Juri tap syrup मैं अपनी मम्मी को देता हूँ, उनको काफ़ी ज़्यादा इस सिरप से रिलीफ मिलता है, बल्कि वो ठीक भी हो जाती हैं। दो तीन बार मैं इसको ट्राई कर चुका हूं और उनको काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलता है। तो दोस्तों आज के इस video में इसी juri tap syrup के बारे में आपको बताने वाले हैं कि भाई मेडिकल स्टोर पे कितने रुपए की मिलती है, क्या इसके इंग्रेडिएंट हैं, क्या इसके उपयोग हैं, इस सिरप को कैसे उपयोग करना है, आपको कितने एमएल पिलाना है और क्या कोई सावधानी रखनी है। तो चलिए दोस्तों आज का video फटाफट स्टार्ट करते हैं। इससे पहले भाई जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार जरूर दिखाएं। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि भाई ये जो juri tap syrup है ये मेडिकल स्टोर पे आपको कितने रुपए की मिलती है। तो दोस्तों इसकी जो पैकेजिंग है 30 एमएल की ये बोतल है, छोटी सी है, ज़्यादा बड़ी नहीं है। ये आपको मेडिकल स्टोर पे पचास रुपए की एमआरपी पे मिल जाती है, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है, डाबर का प्रोडक्ट है, इसलिए आप इस पे ट्रस्ट कर सकते हैं। वहीं पे बात करें भाई इसके इंग्रेडिएंट के बारे में, तो इसमें दोस्तों क्या पड़ा हुआ है, इसमें मुख्य रूप से kalmegh डाला गया है। ये एक आयुर्वेदिक सिरप है दोस्तों। Kalmegh पड़ा हुआ है जो कि 15 एमएल जो है सिरप में 300 मिलीग्राम kalmegh की मात्रा पड़ी हुई है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि भाई इसके फायदे क्या-क्या हैं। तो सबसे पहला फायदा यही है कि अगर fever आ रहा हो, fever के साथ में जो है क्या है कि भाई जाड़ा व्यक्ति को बहुत ज़्यादा लग रहा हो, कपकपी बहुत ज़्यादा लग रही हो, हाथ पैरों में दर्द हो, तो उस कंडीशन में ये सिर्फ रामबाण है, बिल्कुल रामबाण की तरह काम करती है। बात करें तो ये इम्यूनिटी बूस्टर की तरह काम करती है, यानी कि आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगी। साथ ही साथ दोस्तों इसमें एंटीवायरल प्रॉपर्टी है, मतलब जैसे कि भाई वायरल fever हो जाता है या और भी कई सारे इन्फेक्शन होते हैं, तो उस कंडीशन में भी ये काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। और दोस्तों इसका उपयोग मलेरिया के उपचार में जो है किया जाता है। अगर कोई व्यक्ति है जिसको मलेरिया बुखार आ रहा हो तो उस कंडीशन में ये सिरप उसके लिए रामबाण जो है इलाज है उसका। एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी भी इसमें है दोस्तों, हेपेटोप्रोटेक्टिव है, मतलब आपके लीवर वगैरह को भी ये प्रोटेक्ट करने का काम करती है। एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी है, मतलब बैक्टीरिया से संक्रमण आपके शरीर में हो गया है तो तब भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी भी इसमें है, मतलब सूजन स्वेलिंग को कम करने की क्षमता भी इसके अंदर है। साथ ही दोस्तों आपके डाइजेशन के लिए ये जो है सिर्फ काफी ज्यादा फायदेमंद है। तो दोस्तों आपने समझा कि भाई ये किस किस कंडीशन में आपके लिए फायदेमंद है।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि भाई इस सिरप को लेने का तरीका क्या है, भाई कैसे इस सिरप का उपयोग करना है और इसका डोज कितना है। तो दोस्तों ये जो सिरप है ये टेस्ट में मतलब स्वाद में बहुत ज़्यादा कड़वी होती है, इसलिए आप इसे जो है दूध में मिलाकर उपयोग कर सकते हैं या फिर पानी के साथ भी इसे आप ले सकते हैं। बात करें भाई कितनी मात्रा आपको लेनी है, तो दोस्तों आ, कोशिश करिए कि ये जो ढक्कन आप देख रहे हैं इसके ऊपर जो लगी हुई है, इस ढक्कन के बराबर जो है आपको सिरप का उपयोग करना है। इतनी ढक्कन आपको सिरप लेनी है, इसको आप दूध में मिलाकर या पानी में मिलाकर ले सकते हैं। बात करें तो दोस्तों आपको 5 से 10 एम एल जो है सिरप आप उपयोग कर सकते हैं। ये दिन में दो बार आपको उपयोग करना है, सुबह और शाम जो है इसका उपयोग आप कर सकते हैं। बात करें भाई इसके साइड इफेक्ट के बारे में, तो दोस्तों जो है ये आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है, इसलिए इसका इतनी जल्दी कोई भी साइड इफेक्ट नहीं आता है। हाँ, बहुत ज़्यादा मात्रा में इसका उपयोग नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों इसकी तासीर बहुत ज़्यादा गर्म होती है, तो अगर बहुत ज़्यादा मात्रा आप ले लेंगे तो आपके जो है गर्मी पैदा कर देगा शरीर में ये सिरप, इसलिए बहुत ज़्यादा मात्रा में इसका उपयोग नहीं करना है। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो juri tap syrup के बारे में, जो कि आपने जाना समझा, और इस सिरप को एक बार ट्राई जरूर करें अगर आपके जो है जड़ुआ वाला बुखार आ रहा है। तो दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।